जंजित की अवाज जियन भारत में आपका बहुती स्वागत है और राश्पतिय चुनाओं को लेकर बहुत बड़ी खबर आ रही है ज्यारकंड से जियां जियां जियमेम ने अपना समर्थन जो है वो द्रॉबदी मुर्मू को दे दिया है एंडिये प्रत्याशी है राश्प बाते निकल कर सामने आ रही है इस इस बात को लेकर हमने कॉंग्रस के प्रवक्ता राके सिनह से बात की और इन्हों ने साफ तोर पर यह कहा है कि हमारे गटबंधन राश्पती चुनाओं या फिर महवा मांजी को लेकर नहीं था यह छोड़ी छोड़ी विश्या को लेकर हम गटबंधन पर नहीं आ थे बलकि हम गटबंधन में लेकर रहते हैं विकास को लेकर अगर हम विकास को लेकर धरदान पर जाईगा तो आपको दिखेगा कि यह गटबंधन की ता मौजबूत है क्या कुछ कह रहा के सिनहने आईए सुनते हैं दो कि कहीं कोई गटबंधन में दरारे नहीं है हमारा गटबंधन ना तो राष्टपती चुनाब के लिए था ना ही हमारा गटबंधन रास्वा चुनाब के लिए था हमारा गटबंधन इस राज को विकास की और लेकर के जाने के लिए था तो सुभाविक तोर पे हमारा गटबंधन पूरी प्रतिबधता के साथ इस राज को विकास के दिशा में ले करके जाने में अपनी पूरी तरह सफलता हासिल किया है जिस प्रकार अपने सासनकाल में 17-18 सालों के दवरान भारती जनता पार्टी ने इस राज को लूटने का काम किया इस राज की जनता को ठगने का काम किया आज तक महंगाई के नाम पर इस राज के और देश की जनता को भाजपा ठलने और ठगने का काम कर रही है तो कहीं न कहीं गटबंधन जो है पूरी प्रतिबंधता के साथ राज के अंतिम ब्यक्ति तक विकास की किरन पहुंचाने का लग्छ ले करके आगे बर रही है और हम उसमें सफलता हासिल कर रहा है गटबंधन पूरी तरह मजबूत है तो आपने साफ तरप पूर राके सुना का कॉंग्रेस प्रवक्ता का स्टेंड अपने देख लिया वहीं पे बीजेपी ने घेरते हुए कहा कि कॉंग्रेस को महत्व उतना नहीं दिया जा रहा है लेकिन ये बहुत ही जेमें को उन्होंने तारीफ करा है कॉंग्रेस ने बाफ अगर ये स्पॉंटेनिया समर्थन होता तो ज्यादा बेहतर होता है उन्होंने काफी विचार विमर्च करके समर्थन लिया क्या चलिए इन्होंने जो समय भी लगाया इंटर इंटरनल कॉल का इस पर हमारीटी पर नहीं उचित नहीं है लेकिन गुरुजी ने एक बार अप पर एक अधिवासी महिलासी नहीं जा रही है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता उन पर अभद्र, मर्यादित, अशोगनिये, लिंदलिये टिपनी कर रहे थे उसके लिए अभी तर्क कॉंग्रेस ने माफी नहीं मांगी तो उनको जिस तरीके से कटिंग अक्रॉस पॉलिटिकल बैरियर, सपोर्ट मिलना, यह बहुत अच्छे संकेत, लेकिन कुछ दल अभी भी अपनी आधत से लाशार हैं और वो नहीं चाहते कि दलित और अधिवासी समधाय की लोग जो ग्रास रूट की पॉलिटिक्स करते हैं, वो शेष्ट पर पहुंचे. अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें.